दोस्तों, अब मैं आपको दिखाता हूँ अपनी नैनो के ड्राइव शाफ्ट की क्या हालत हो चुकी है मेरी। आप ये देखेंगे, ये इसकी ड्राइव शाफ्ट है जो यानी कि जो इसका एक्सल है, इसके एक्सल में जो बूट लगे हैं आप ये देख सकते हैं, बुरी प्रकार से इसका बूट जो वो कट चुका है। इसकी वजह से जो भी लुब्रिकेंट ग्रीसिंग था वो सब बाहर आ गया। इस साइड का भी और इस साइड का भी सेम यही है, क्योंकि जब ये हमारी गाड़ी चलती है तो उस वक्त ये बूट भी साथ के साथ घूमते हैं। तो आप ये देख पाएंगे कि ये इस वक्त तो मेरी गाड़ी जो है न्यूट्रल में है, इस प्रकार से किसी भी तरह की इसमें साउंड नहीं आ रही है। लेकिन जैसे ही मैं इसको गियर में लगाता हूँ, जैसे ही ये जो शाफ्ट है मेरी गियर पे शिफ्ट हो जाती है, तो उस टाइम पर इसमें जो है कट कट की साउंड आनी स्टार्ट हो चुकी है। Namaskar, jai hind, sat shri akaal, आदाब दोस्तों, दुआओं में आपके उज्जवल भविष्य की मैं प्रार्थना करता हूँ। तो यार कभी कभी होता क्या है कि छोटी सी लापरवाही यार बहुत बड़ी समस्या पैदा कर देती है। तो ठीक ऐसा ही यार नैनो में मेरे साथ हो चुका है, मेरी छोटी सी लापरवाही की वजह से नैनो के अंदर एक प्रॉब्लम आ चुकी है। तो आज की वीडियो बनाने का मकसद मेरा इतना ही है कि अगर जो चीज़ मेरा साथ हुई है ये चीज़ आपके साथ ना होने पाए, आप इस चीज़ को एकदम पहले से ही भाप ले, तो इसलिए आज की मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि इस वक्त मैं अपनी नैनो को देखेंगे हैंड ब्रेक हटा चुका हूँ, इसको न्यूट्रल पे लगा चुका हूँ। अब देखेंगे हल्का सा गाड़ी नीचे को भागने लगी थी, नीचे जाएगी नहीं क्योंकि वैसे तो आप देखेंगे सामने जो ये रोड है इसके ये जो स्लोप वाली रोड है, लेकिन मैंने सेफ्टी के लिए एक छोटा सा आप देखेंगे पत्थर सामने को रख दिया था और ये यहीं पर ही आकर टिक चुकी है। तो मैं प्रॉब्लम क्या दिखाना चाहता था आपको कि आप देखेंगे इस वक्त गाड़ी न्यूट्रल में है, हैंड ब्रेक नहीं लगी है। तो जैसे ही मैं अपनी लेफ्ट साइड का पीछे का टायर को देखेंगे चला रहा हूँ, आप देखेंगे बिल्कुल सही चल रहा है, किसी भी प्रकार की साउंड जो है वो नहीं आ रही है। और इस साइड का भी दिखाता हूँ, कोई साउंड नहीं आ रही है। अब जैसे ही मैं अपनी इस टाटा नैनो को फर्स्ट गियर या किसी भी गियर पे लगा देता हूँ, मान लीजिए मैंने इसको गियर पे लगा दिया है, तो अब क्या होगा कि आपको पता है हमारी जो नैनो है वो रियल व्हील ड्राइव है। तो अब गियर लगाने से हुआ क्या है कि हमारे जो भी पीछे के दो पहिए जो है वो हमारे जो इसकी आपकी ड्राइव शाफ्ट है यानी कि जो एक्सल है उस पर आ चुका है। तो अब एक बार मैं इसको इसके टायर को चला के देखता हूँ। ये देखिए आप, आप सुनिए कट कट की साउंड। जैसे ही मैं आगे पीछे लेता हूँ, क्योंकि ज़्यादा आगे पीछे नहीं जाएगी क्योंकि ये गियर में लगी हुई है गाड़ी, लेकिन अब क्या हो रहा है कि हमारी पीछे की जो टायर है आपके ड्राइव शाफ्ट पे टिक चुके हैं, तो इसलिए आप देखेंगे ये कट कट की साउंड कर रही है। और ये वाला कर रहा है राइट साइड का, मैं आपको सुनाता हूँ, देखेंगे आवाज़ जो आ रही है वो लेफ्ट साइड से ही आ रही है। तो देखेंगे आप ये इस प्रकार की जो साउंड आ रही है, इसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है वही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो साउंड है ये कहाँ से आ रही है। ये जो साउंड आ रही है हमारे जो आप ये देख सकते हैं, ये जो एक्सल है जो इसका ड्राइव शाफ्ट है उसमें से ये साउंड आ रही है। और साउंड आने की वजह क्या थी आपको मैं दिखाना चाहता हूँ, ये आप देखेंगे, मैं इसके नीचे चला गया हूँ। ये देखिए आप, इसका जो ये बूट है ये कटा हुआ है, ये वाला बूट देखेंगे आप, ठीक है, तो इसलिए इस साइड से जो साउंड वो नहीं आ रही है। और आपको मैं लेफ्ट साइड का दिखाता हूँ, ये देखिए आप, पूरा जो बूट है इसका फटा हुआ है, इसमें से जो ग्रीसिंग है वो बाहर आ चुकी है। एक्चुअली क्या था कि मुझे पता तो चल गया था कि इसके बूट फटे हुए हैं, और ये देखिए यार कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि बारह साल पुरानी गाड़ी है, जब ये गाड़ी चलती है तो एक्सल के साथ साथ ये बूट भी घूमते हैं, तो हो सकता है कोई मांझा वगैरह या फिर आपको पता है रबड़ काफ़ी पुरानी होने के बाद भी ऐसा हो सकता है कि कट जाती है। तो ये बूट मैंने देख तो लिया था कि हल्के से फटे हुए हैं, फिर मैंने इसको इग्नोर कर दिया और मैंने एक दिन इसकी जो वॉशिंग करा दी। वॉशिंग की वजह से क्या हुआ कि जब इसको जैक लगा के इसने वॉश किया तो वॉश वाले ने पूरा का पूरा पानी का प्रेशर नीचे यहाँ पर धो दिया, तो उसकी वजह से जितना भी लुब्रिकेंट था इसके अंदर से जितनी भी ग्रीसिंग थी वो सारी बाहर आ गई। तो उसकी वजह से ये इस साइड लेफ्ट साइड में इसकी कट कट की जो साउंड है वो आपको सुनाई दे रही है। तो वीडियो बनाने का मकसद यार मेरा इतना ही था कि आप भी अपने नैनो के बूट चेक कर लीजिएगा, अगर उसके बूट इस प्रकार से फटे हुए हैं तो उसमें बिल्कुल भी भूल कर भी आप नीचे पानी का ध्यान रखिएगा कि उसमें पानी ना जाने पाए, क्योंकि अगर आपकी गाड़ी चलती हुई पानी में जाती है तो, तो इतना फ़र्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन अगर आप वॉशिंग कराएंगे तो जितना भी पानी होगा वो सारा का सारे पानी वहाँ पे जाएगा, तो फिर उससे इस प्रकार की जो साउंड है वो आने की संभावना है। अब देखिए आज के बूट तो बदलवाने के लिए कोई आपको छोटा मोटा काम नहीं होता, सारी चीज़ें इसकी बाहर निकालनी पड़ती है, तब जाके जो इसके बूट है वो बदले जाती है। फिलहाल तो अभी देखिए मैं क्या करूँगा कि इसके ये वाला जो साइड है जहाँ पर कि साउंड आ रही है, यहाँ पर मेरे पास एक ग्रीस है जो मैंने ली है, आपको मैं ग्रीस भी दिखाता हूँ। तो ये देखिए ये है वो ग्रीस जो मैंने इसको डालने के लिए इसमें ली। आप देख पाएंगे एक अलग ब्लैक कलर की ग्रीस होती है जो कि स्पेशल सीवी जॉइंट के लिए बनी होती है, लेकिन ये भी वो उसके लिए ग्रीस नहीं है, क्योंकि आप देखेंगे यहाँ ए पी थ्री लिखा हुआ है, तो इसके लिए जो ग्रीस डलती है वो ए पी वन या ए पी टू होनी चाहिए। वो ग्रीस मुझे मिली नहीं थी, लेकिन यार जो भी लोग एक्सल वगैरह रिपेयर करते हैं वो एक खुले प्रकार की ग्रीस लगाते हैं जो कि इससे भी घटिया क्वालिटी की होती है। तो ऐसी कंडीशन में या तो आपकी जो एक्सल है रिपेयर किए जाते हैं रिपेयर पे, लेकिन वो सही प्रकार से चलते नहीं है, उसको बदल डालना ही ज़्यादा बेटर है। लेकिन जब तक वो काम नहीं होता है तब तक मैं इसमें इस वाली जो ग्रीस है इसको यहाँ पे फिल कर देता हूँ, जिससे इसमें जो कट कट की आवाज़ है क्या पता वो इससे बंद हो जाती है या नहीं, ये इस चीज़ को देखते हैं। तो अब जैसे ही मैं इस ग्रीस को एक पन्नी में डाल के कीप की तरह बनाऊंगा ताकि इसमें डालने में आसानी हो, क्योंकि इसकी जो कटोरी होती है उसमें पूरी प्रकार से ग्रीस को भरना पड़ेगा। तो उसके बाद ये सब काम करने के बाद भी मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी जो कट कट की साउंड है क्या वो जाने वाली है या फिर एज it is वैसे की वैसे ही रहने वाली है। एक्सल की ग्रीसिंग का काम पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। अब हम फिर से वही चीज़ करेंगे, मैं अपनी नैनो को गियर में लगा लेता हूँ, हैंड ब्रेक भी नीचे हटा लेता हूँ। तो अब एक बार फिर से मैं इसके टायर को घुमा के देखूंगा क्या वो जो साउंड जो पहले आ रही थी कट कट की, क्या अब भी वो साउंड आती है क्या।
आप देखेंगे पूरी जो ग्रीसिंग है मैंने इस पर अच्छे से की है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर इस एक्सल पे भी और यहाँ पर जो ये वाला जो एक्सल जो यहाँ पे जॉइंट है, तो आप देख सकते हैं ये जो ड्राइव शाफ्ट है पूरे अच्छे से इसमें जो मैंने ग्रीसिंग कर दी है। और ग्रीसिंग करने के लिए आपने देखा मैंने ये पन्नी जो है पन्नी में की बनाकर की थी, ताकि क्योंकि हाथ से डालता तो ये आसानी से उसकी कटोरियों में जाता नहीं, तो इससे आसानी से पूरी तरह से वो भर चुकी है। तो अब एक बार फिर से सुन लेते हैं इसके साउंड को जो पहले आपने सुनी थी। अब मैं इसके टायर को चला रहा हूँ क्योंकि अब ये न्यूट्रल पे नहीं गियर पे है, ये आप सुन सकते हैं। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल साउंड चली गई है, थोड़ी सी बहुत ज़रा ज़रा सी आ रही है, लेकिन ये बहुत कम है क्योंकि अभी जब इसमें मैंने ग्रीसिंग डाली तो मैंने जैक पे जो गाड़ी लगी थी उसी पे ही टायर को मैंने घुमाया था। तो अभी जैसे ही मैं हो सकता हूँ इसको भी चलाऊंगा तो जो ग्रीस है वो अच्छे प्रकार से इसके कल पुर्जों में चला जाएगा। तो हो सकता है कि ये साउंड भी उसके बाद ना आए। तो देखेंगे ये यार एक प्रकार का टेम्परेरी इलाज है, आप देख सकते हैं साउंड। पहले आपने सुना था बहुत तेज़ साउंड ये कर रहा था, तो ये टेम्परेरी जुगाड़ है। लेकिन अगर इस प्रकार से आपकी नैनो के बूट फट जाते हैं तो यार प्लीज़ उस पर पानी मत जाने दीजिएगा। अगर कहीं से भी उस पर पानी चला जाता है तो फिर उसके बाद ये समस्या आने वाली है। तो अब इसका जो परमानेंट इलाज होगा, इसके जो ड्राइव शाफ्ट है इस साइड की उसको चेंज किया जाएगा, उस साइड में भी जो बूट फटे हैं उनको भी रिप्लेस किया जाएगा। तो वो सारी वीडियो भी आपके पास आएंगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अगली टाटा नैनो के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान, जय महाकाल।